जय हिंद, जय भारत साथियों। आज एक और खास विषय पे वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं राजनीति के गड्ढों के बारे में। वैसे तो राजनीति में बहुत सारे गड्ढे होते हैं और हमें उनका ध्यान रखना होता है, लेकिन फिर भी राजनीति के गड्ढों का क्या अर्थ, किन गड्ढों से हमें बचना है, अपनी राजनीति की गाड़ी को किन गड्ढों से बचा करके रखना है कि कहीं हमारी राजनीति गाड़ी उन गड्ढों में ना फंस जाए। सबसे पहली चीज तो आप ये बात समझ लीजिए, राजनीति के रास्ते बहुत पथरीले होंगे, बहुत टेढ़े मेढ़े होंगे, बहुत गड्ढे होंगे राजनीति के रास्ते में, और आपको अपनी गाड़ी को उन, उन रास्तों से, उन गड्ढों से बचाना होगा। उन रास्तों पर चलना तो होगा, लेकिन उन गड्ढों से बचा कर चलना होगा, बचा करके निकलना होगा। कौन कौन से गड्ढे? कुछ गड्ढे ऐसे होंगे जो आपके विरोधी आपके लिए खोद रहे होंगे, लगातार खोदे जा रहे होंगे। आपने कोई गलती की नहीं होगी, लेकिन आपकी गलती बताई जा रही होगी। आपने कुछ गलत किया नहीं होगा, लेकिन आप पर आरोप लगाया जाएगा। आपने अपना पैसा समय लगा करके राजनीति की होगी, लेकिन लोग आपको बेईमान बोलेंगे, लोग बोलेंगे कि आप दूसरों का पैसा लेकर के राजनीति कर रहे हैं, आप पर आरोप लगेंगे और ये, ये आपके विरोधी गड्ढे खोदेंगे। इन गड्ढों से आपको बचना होगा। आपको वो रणनीतियां बनानी पड़ेंगी कि जब आप पर इस तरह के आरोप लगेंगे, उन आरोपों का आप जवाब कैसे देंगे। यदि खंडन करना है तो कब करना है, कब खंडन नहीं करना है, कब इन गड्ढों से बच करके निकलना है, कब इन गड्ढों पर मिट्टी डालनी है, कब इन गड्ढों को ढकना है, कब इन गड्ढों को खुले रहने देना है, कब इन गड्ढों को बने रहने देना है। ये, ये रणनीतिक रूप से आपको तय करना होगा। कभी-कभी जवाब देना हानिकारक होता है, कभी-कभी चुप रहना सही रहता है। कुछ गड्ढे खुले रहने चाहिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता जीवन में। और कई राजनेता जानबूझ करके अपने अपने रास्तों में कुछ ऐसे गड्ढे खुदवाते हैं जिससे कि उनकी प्रसिद्धि हो सके, लोग उनके बारे में जान सके, लोग समझ सके, लोग सवाल करने लगे, लोग उन्हें चर्चा के केंद्र में ले आए। और जैसे मैंने कहा था, राजनीति में पर्चा, चर्चा और खर्चा, इसका बहुत महत्व होता है। यदि आपने उन गड्ढों का सही उपयोग कर लिया तो आप चर्चा में भी बने रहेंगे और आपको लाभ ही होगा। दूसरा, आपके अपने संगठन के लोग ये भी आपके गड्ढे खोदने का काम करेंगे, आपके रास्ते में बाधाएं पैदा करने का, बाधाएं तैयार करने का, बाधाएं ढूंढने का, बाधाओं को बड़ी करने का काम करेंगे, गड्ढों को गहरा करने का काम करेंगे। आपके अपने संगठन के लोग, आपके अपने साथ चलने वाले लोग, जिन पर शायद आपको विश्वास होगा, ये व्यक्ति तो हमेशा मेरा साथ देगा, ये व्यक्ति तो मेरा विरोधी नहीं होगा, ये व्यक्ति तो मेरे खिलाफ काम नहीं करेगा। कई बार ऐसे व्यक्ति भी आपके विरोधी हो जाएंगे, आपके खिलाफ काम करने लगेंगे, आपके लिए गड्ढे खोदने लगेंगे। और कहते हैं ना, दोस्ती दुश्मनी की पहली सीढ़ी होती है, क्योंकि जो व्यक्ति आपका दोस्त है वो आपका बहुत खतरनाक दुश्मन बन सकता है, क्योंकि उसको आपकी स्ट्रेंथ पता है, आपकी वीकनेसेस पता है। यदि वो गड्ढे खोदेगा तो उन गड्ढों से बच पाना मुश्किल होगा।
राजनीति के ऐसे गड्ढों को पहचानने की जरूरत होती है, ऐसे लोगों को पहचानने की जरूरत होती है जो इस तरह के गड्ढे खोद रहे हों। क्या करें? सबसे पहले तो कोशिश ये करें कि अपने खास राज किसी को भी ना बताए जाएं। मैंने पहले एक वीडियो डाला था, उसमें बताया था राजनीति की छुपी बातों के बारे में। तो जो बातें छुपी हैं उनको छुपा करके ही रखा जाए, किसी पर भी इतना भरोसा ना कर लिया जाए कि उन्हें वो सारे राज बता दिए जाएं, उन्हें वो सारी बातें, बातें बता दी जाएं, क्योंकि कल ये बातें आपके खिलाफ भी उपयोग की जा सकती हैं, गड्ढे खोदने में मदद करेंगी विरोधियों को आपके रास्ते में। तो पहली बात तो ये कोशिश करें कि ऐसी कोई बात पता ना चले। फिर भी इंसान है हम, इंसानों से बहुत सारी गलतियां होती हैं, इंसान आ, कई बार अनजाने में, कई बार जानबूझ करके कुछ ऐसी चीजों का उपयोग करता है, कुछ ऐसी गलतियां करता है जो शायद उसे नहीं करनी चाहिए। अब मान लीजिए किसी ऐसे व्यक्ति ने आपका विरोध करना शुरू कर दिया जिसके माध्यम से ही वो काम हुआ था, उसने ही आपके गड्ढे खोदने शुरू कर दिए, उसने ही आपकी जालसाजियां बतानी शुरू कर दी, उसने ही आपकी रणनीतियां जो रणनीतिक रूप से आपने फैसले लिए थे वो पब्लिकली रखने शुरू कर दिए, तो उन, उन गड्ढों को भरना जरूरी होता है। तो पहचानना कि ऐसे कौन से गड्ढे हैं जो आपके खिलाफ जा सकते हैं, ऐसी कौन सी बातें हैं जिनका दुरुपयोग किया जा सकता है, ऐसी कौन सी चीजें हैं जिन्हें आपके खिलाफ उपयोग करके आपके सपोर्टर्स को, आपकी जनता को, आपके क्षेत्र में आपकी छवि को डेंट किया जा सकता है। इन गड्ढों को पहचानना और इन गड्ढों को जल्दी भरना बहुत ज्यादा जरूरी है। तीसरे गड्ढे क्या है? तीसरे गड्ढे हम खुद ही कर लेते हैं। हाँ, राजनेता सोचता है अरे देख लेंगे, हो जाएगा, बाद में मैनेज कर लेंगे, अरे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फर्क पड़ता है साहब, आपकी हर बात का फर्क पड़ता है। और राजनीति में perception is more important than reality. आप कैसे हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, आपकी छवि कैसी बन गई है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। और छवियां गढ़ी जाती हैं, बनाई जाती हैं। कई बार हम, हमें पता ही नहीं होता ऐसी छवि गढ़ रहे होते हैं, बना रहे होते हैं, जो हमारे रास्ते में खुद बाधा बन रही होती है, बाधा बन सकती है, हमारे रास्ते के गड्ढे बन जाती है। अपनी तरफ से ऐसी कोई गलती ना करना जिससे कि आपकी छवि खराब हो। आप ऐसे गड्ढे ना खोदें जिन्हें भर पाना मुश्किल हो। कहते हैं ना, लम्हों ने खता की थी और सदियों ने सजा पाई। मैं ऐसे बहुत सारे राजनेताओं को जानता हूं, आप भी जानते होंगे, जिन्होंने अनजाने में, गलती से, अचानक, होशोवास में या बिना होशोवास के कुछ गलती हुई, कुछ ऐसे फैसले ले लिए गए, कुछ ऐसे कदम उठा लिए गए जो नहीं उठाने चाहिए थे, और फिर फिर चीजें खराब हो गई, और चीजें इतनी ज्यादा खराब हो गई कि फिर संभालना भी चाहा तो संभाल नहीं पाए।
कई बार इतने गहरे गड्ढे हो जाते हैं, इन्हें भर पाना मुश्किल हो जाता है, असंभव हो जाता है और इंसान इन गड्ढों में गिर जाए तो निकल नहीं पाता है। जैसे मैंने कहा, छवि बहुत महत्वपूर्ण होती है। अब मान लीजिए करेक्टर असैसिनेशन ही हो गया, मान लीजिए आपके बारे में परसेप्शन ही ये बन गया कि आप तो लोगों का मिसयूज करते हैं, चीजों का मिसयूज करते हैं, आप तो पावर का मिसयूज करते हैं, आप तो लोगों के साथ गलत ही करते हैं। अगर झूठा आरोप लग रहा है तो लगने दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जब आप लोगों के संसाधनों का, चीजों का, उनकी भावनाओं का, उनकी रिलेशनशिप की कद्र करेंगे, लोगों की कद्र करेंगे, लोगों की चीजों की कद्र करेंगे, मिसयूज नहीं कर रहे होंगे, लंबे समय में ये बात पता चल जाएगी कि जो आरोप लगाए गए वो झूठे थे, निराधार थे। लेकिन यदि आप ऐसा ही कर रहे हुए, बहुत सारे राजनेता कर रहे होते हैं, कहते हैं ना short term gain long term loss, वो शॉर्ट टर्म गेन के बारे में सोच रहे होते हैं, अभी त्वरित मुझे लाभ मिल जाए, अभी मैं इससे लाभ ले लूं, फायदा हो जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में नुकसान हो जाता है, छवि ऐसी बन जाती है, छवि खराब हो जाती है और कई बार तो राजनेता उस गड्ढे से निकल ही नहीं पाते। लेकिन ऐसा नहीं है निकला नहीं जा सकता है। ऐसी कोई गलती हो जाने के बाद ऐसा कोई गड्ढा अगर खुद खोद भी दिया तो उससे निकला भी जा सकता है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है, ऐसे गड्ढों को पाटा भी जा सकता है। एक और चीज जिसका ध्यान रखना है, और यह भी राजनीति के बड़े गड्ढे हैं। क्या गड्ढे हैं? कई बार हम चुनाव जीतने के लिए या राजनीति में अपनी पैठ बनाने के लिए, अपने नाम, अपनी शोहरत, अपनी इज्जत को बनाने के लिए कुछ चीजें, कुछ काम ऐसे कर देते हैं जो उस समय तो हमें लग रहा होता है कि शायद टेम्परेरी है, एक बार करेंगे छूट जाएंगे, लेकिन आहिस्ता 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 हम उनमें रमते चले जाते हैं। वो वो काम हम बार बार करने लगते हैं और बार बार करते करते हमें पता ही नहीं चलता कि कब हम उन गड्ढों को खोद लिए जिन गड्ढों को भर पाना लगभग नामुमकिन है, लगभग असंभव है। चुनाव जीतने के लिए, अपनी पैठ बनाने के लिए, अपनी छवि, अपना चेहरा चमकाने के लिए कई बार ऐसे वादे कर दिए जाते हैं, कई बार कुछ बड़ी बड़ी बातें बोल दी जाती हैं, कई बार कुछ ऐसा झूठ बोल दिए जाते हैं जिनका कोई आधार नहीं होता, कुछ ऐसे वादे कर दिए जाते हैं जिन्हें पूरा कर पाना लगभग असंभव है। और जब वादे कर रहे होते हैं तब भी पता होता है कि ये नहीं किया जा सकता और डायरेक्ट बोल दिया गया यही किया जाएगा, कोई इफ बट नहीं कि इसको करने का प्रयास करेंगे, देखेंगे इसमें कितना काम हो सकता है, कितनी संभावना है, कितना किया जा सकता है और जितना किया जा सकता होगा उतना किया जाएगा। ऐसा ना बोल करके डायरेक्ट बोल दिया ये काम किया जाएगा, ये काम करेंगे, ये काम करना है, ये काम करके रहेंगे। उस समय त्वरित लाभ भी मिल जाता है, छवि भी चमक जाती है, वोट भी मिल जाते हैं, चेहरा भी चमक जाता है, नाम भी हो जाता है, कई बार हम चुनाव जीत भी जाते हैं। लेकिन जब वो काम हम नहीं कर रहे होते तो फिर क्या होता है, ये पांच साल तो हमें मौका मिल गया, अगले पांच वर्ष जो मौका मिलेगा वो हमारे काम के आधार पर मिलेगा। इस आधार पर मिलेगा कि उस योजना में जो जो हमने वादे किए उनमें से कितने वादे पूरे किए।
और यदि यदि आपने खुद ही ऐसे गड्ढे खोद दिए होंगे, ऐसी बात बना दी होगी, बोल दी गई होगी जो आप पूरी नहीं कर पाए होंगे, तो कल आप कितना ही कुछ भी बोलता रहे, बोलते रहें, आपके समर्थक कितना ही बोलते रहे, आपकी कितनी छवि चमकाने की कोशिश कर ली जाए, कितना ही कुछ भी प्रयास कर लिया जाए, सारे प्रयास बेकार जाएंगे। अब जनता को कन्विंस कर पाना, जनता को वापस आपके समर्थन में ला पाना, जनता से वोट ले पाना, जनता से पैसा ले पाना लगभग असंभव होगा। ऐसी ऐसी कोई गलती ना कर जाए, ऐसा कोई वादा ना कर दे, ऐसी कोई बात ना बोल दे जिसे बाद में रिवर्ट करना पड़े, जिसे आप ठीक ना कर पाए, रेक्टिफाई ना कर पाए, जिसमें आप कोई इफ बट ना लगा पाए, और फिर फिर जब वो काम नहीं कर पाएंगे तो वो वो गड्ढे ऐसे होंगे जो आपको रसातल में ले जाएंगे, राजनीति के सबसे निचले स्तर तक ले जाएंगे, और फिर इतिहास आपको एक ऐसे राजनेता के रूप में याद रखेगा जो चुनाव तो जीत गया लेकिन सफल नहीं हो पाया, जिसने काम नहीं किया, जिसने जनता की उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पाया। केवल चुनाव जीत जाना ही राजनीति में सफलता का पैमाना नहीं है। ये ये और इस तरह के और भी बहुत सारे गड्ढे हैं जो राजनेता के जीवन में आते हैं। कई बार राजनेता खुद वो गड्ढे पैदा करते हैं, कई बार अपनी पार्टी के लोग पैदा करते हैं, कई बार विरोधी पैदा करते हैं, कई बार अचानक हो जाते हैं, बिना सोचे समझे हो जाते हैं, अनजाने में कुछ गड्ढे ऐसे खुद जाते हैं। कोशिश करनी चाहिए इन गड्ढों से बचा जाए, जिन गड्ढों को भरा जाना जरूरी है उन्हें भरा जाए, जिन्हें खुला रखना है उन्हें खुला रखा जाए, उनसे बच करके निकला जाए, और वो गड्ढे जो आपने खुद पैदा किए हो, बनाए हो, उनका सही सदुपयोग किया जाए। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी वो रणनीति बैकफायर कर जाए और उससे आपको फायदा होने की बजाय नुकसान हो जाए, आप लाभ की बजाय हानि कर बैठे, आप चुनाव हार बैठे या अपनी छवि खराब कर बैठे। मैंने कोशिश की इस वीडियो में आपको बताने की राजनीतिक गड्ढों के बारे में। इसके अलावा और भी गड्ढे हैं राजनीति के, उन पर भी कभी बात करेंगे, कभी और विस्तार से उन पर चर्चा की जाएगी। आज के लिए इतना ही। कुछ और जानना चाहें, कोई और टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर ट्रेनिंग लेना चाहें तो अब आप देखिएगा यूट्यूब पर ट्रेनिंग मिल जाएगी आपको। सबसे सबसे देखिए ब्लू कलर का ज्वाइन बटन है, वहां क्लिक करेंगे तो।